हेलो गाइस, स्वागत है आपका Citizen Z चैनल पर। और आज आप देखने वाले हो 2024 में ही रिलीज हुई हॉरर मूवी baghead का ब्रेकडाउन, जिसके डायरेक्टर हैं अल्बर्टो कॉरिडोर। 2017 में इसकी शॉर्ट फिल्म आई थी, फिर 2023 में ये फुल मूवी बनी और 2024 में रिलीज हुई। लीड रोल में आप देखोगे फ्रेया एलन को, द विचर वाली। तो चलिए अब ज़्यादा देर ना करते हुए जल्दी से स्टोरी स्टार्ट करते हैं। मूवी स्टार्ट होती है एक पब में जिसका मालिक है ओवन। पब की हालत एकदम खस्ता है क्योंकि फिलहाल ये वर्किंग नहीं है। तूफानी रात में नील नाम का आदमी पब के अंदर आता है और वो बोल रहा था कि मुझे उससे मिलने दो। वो भारी पैसा भी दे रहा था, पर ओवन ने उसे साफ मना करके वापस भेज दिया। इस पब की मिस्ट्री ये है कि इसके बेसमेंट के अंदर एक सुपर नेचुरल क्रिएचर रहती है जो किसी भी डेड पर्सन से आपकी बात करा सकती है। बस आपको उस डेड पर्सन का कोई सामान उसे देना होगा। उस सामान को खाकर वो उस पर्सन की आत्मा को बुलाएगी और उसी पर्सन का रूप ले लेगी। फिर आप खुद उस डेड पर्सन से बात कर सकते हो, लेकिन सिर्फ दो मिनट तक। दो मिनट के बाद वो क्रिएचर फिर से हावी हो जाएगी और फिर आपको फंसा कर वो मार भी सकती है, क्योंकि पावर उसके पास बहुत है। वो बस उसी का कहना मानती है जो इस पब का मालिक होगा, जैसे अभी है ओवन। ओवन ने इस प्रोसेस को बिजनेस बना लिया था। दो मिनट के दो हजार लेकर इसने कईयों की बात उनके मर चुके करीबियों से कराई, लेकिन अब ये भी थक चुका है। आज रात ये उस क्रिएचर समेत पूरे बेसमेंट में आग लगाने वाला है ताकि ये झंझट हमेशा के लिए खत्म हो जाए। इसलिए इसने नील को वापस भेज दिया जो आया था अपनी डेड वाइफ से बात करने। आग लगाने से पहले ओवन ने एक वीडियो मैसेज रिकॉर्ड किया अगले ओनर के लिए, इनकेस ये अपने प्लान में फेल हो गया तो। उस मैसेज में उसने सब कुछ बता दिया कि बेसमेंट में एक मायावी क्रिएचर रहती है जिसके ओनर अब तुम हो, यानी तुम ही एक दीवार हो उसके और बाहरी दुनिया के बीच में। चाहे कुछ भी हो जाए उसे बेसमेंट से निकलने मत देना, वरना कुछ नहीं बचेगा। इसके बाद वो आग लगाने गया, लेकिन बेचारा खुद ही जल गया। जलते हुए वो बेसमेंट से बाहर तो आ गया, लेकिन वहीं पर तड़प तड़प कर मारा गया और उसके मरते ही एकदम से आग बुझ गई। अब तक आप पूरी साइकिल समझ गए होंगे। उस क्रिएचर को सालों से बेसमेंट के अंदर कैद करके रखा हुआ है। मालिक बदलते रहते हैं, लेकिन मकसद सबका एक ही होता है, उसे रोके रखना। ओवन से पहले भी कई सारे मालिक थे जिनकी फोटोज वहां पर लगी हुई है और इन सब का अंत भी कुछ वैसा ही हुआ था जैसा ओवन का हुआ, क्योंकि मालिक बनने का मतलब है कि आप ऑलरेडी मर चुके हो। जो जीवन आप जी रहे थे वो खत्म हो चुका है और जो नया जीवन है गार्डियन का, ये कब खत्म हो जाए वो कह नहीं सकते, लेकिन होगा जरूर और अच्छे नोट पे नहीं होगा। एक बार जो पब का मालिक बन गया वो कभी यहाँ से जा नहीं सकता, ये एक कर्स है। और इसके बाद हम देखते हैं ओवन की बेटी आयरिस को, जो किसी दूसरे देश में अकेली रहती है। जब ये छोटी थी तभी ओवन इसे और इसकी माँ को छोड़कर चला गया था, क्योंकि वो पब का मालिक बन गया था, पर इन्हें ये बात आज तक पता ही नहीं। ये आज भी उससे नफरत करती है, क्योंकि जब इसकी माँ बीमार हो गई थी तब भी ओवन इनसे मिलने नहीं आया और उसी बीमारी के चलते इसकी माँ की डेथ हो गई थी। ये अकेली रह गई थी, फिर भी वो नहीं आया, तो इसके लिए वो पहले से मर चुका है। फिलहाल इसके हाल भी काफी खराब है, क्योंकि जॉब इसके पास है नहीं और जिस रूम में ये किराए पर रहती है उस रूम से इसे निकाल दिया गया, क्योंकि काफी लंबे टाइम से किराया इसने दिया नहीं। अब इसके पास एक ही सहारा है, इसकी फ्रेंड केटी। केटी उसे अपने घर लेकर जा रही थी कि तभी उसके पास फोन आता है कि तुम्हारे डैड की डेथ हो चुकी है, आकर बॉडी की पहचान कर लो। केटी ने उसकी टिकट करवाई और उसी वक्त वो निकल गई। वहां पर पहुंचकर जब उसने बॉडी की हालत देखी तो उससे देखी नहीं गई। उस पहचान करके वो जल्दी से वापस चल दी, लेकिन बीच में उसे रोक लिया वकील ने, क्योंकि प्रॉपर्टी के बारे में बातचीत करनी थी। वो आयरिस को पब दिखाने लेकर गया तो आयरिस के होश उड़ गए कि इतनी बड़ी प्रॉपर्टी मेरे डैड के पास थी और हमें पता भी नहीं। जहां पर इसका डैड जलकर मरा वहां पर उसका निशान भी है। नीचे पब था और ऊपर रहने लायक रूम भी था। वहां पर सूटकेस में ओवन के कपड़े रखे हुए थे, जिससे पता चलता है कि वो यहाँ से जाना चाह रहा था। अब वकील जो है वो आयरिस को बार बार बोल रहा था कि तू साइन कर दे, मैं इस जगह को बेच दूंगा। पर आयरिस ने बोला कि मैं सलाह करके बताऊंगी, क्योंकि रहने के लिए इसके पास जगह नहीं है, अभी के लिए एक ठिकाना तो मिल ही गया। और वकील के ऊपर उसे भरोसा भी नहीं था। रात को वो केटी को सब कुछ बता देती है तो केटी कहती है कि मैं भी आ रही हूँ, जब तक मैं नहीं आ जाती तब तक कुछ मत करना। फिर वो आराम से सो गई, लेकिन आधी रात में बेसमेंट के अंदर रखा टाइमर बजा। चेक करने वो नीचे पहुंची, लेकिन बेसमेंट का दरवाजा लॉक था और पूरे दरवाजे के ऊपर अलग ही भाषा में कुछ लिखा है। जब वो इस सब में बिजी थी तभी उसके पीछे से कोई निकला, वो था नील, जो पता नहीं कैसे अंदर आ गया। उसने आयरिस को भी सेम ऑफर दिया कि मुझे उससे मिलने दो। हालांकि उसकी बात आयरिस के पल्ले नहीं पड़ी, लेकिन पैसा देखकर वो सोचने पर मजबूर हो गई। नील अंधा पैसा दे रहा था सिर्फ बेसमेंट में जाने के लिए, तो इसमें आयरिस का क्या ही नुकसान था। पहले रहने की जगह मिली और अब पैसा भी मिल रहा है, वो भी बिना कुछ करे। उसकी तो अचानक से किस्मत ही जाग गई। पर दिक्कत यह है कि इसके पास बेसमेंट की चाबी नहीं है, वो है वकील के पास। अगर चाबी चाहिए तो ये पब इसे अपने नाम पे करना होगा, जो कि अब ये कर भी लेगी, क्योंकि इसका तो हर जगह से फायदा ही हो रहा है। पैसे लेकर उसने नील को बोला कि कल आना, कल तक मुझे चाबी मिल जाएगी। ये सुनकर नील भी खुशी खुशी वहां से चला गया। फिर सुबह होते ही आयरिस वकील के पास पहुंची और उसने डीड पर साइन कर दिए, यानी वो पब की मालकिन बन गई। ध्यान देने वाली बात यह है कि वकील के हाथ में जो अंगूठी है उस पर भी वही दरवाजे वाली भाषा लिखी है और जिस पेन से उसने साइन करवाए उस पे भी। यहाँ तक कि डीड का जो पेपर है वो काफी पुराना है और उस पे पिछले सभी ओनर्स के साइन है। इतने ज्यादा साइंस हैं कि पेपर पूरा फुल हो चुका है दोनों साइड से। साइन करते ही आयरिस को सारी चाबियां मिल गई और साथ में मिली वो टेप जो इसके डैड ने रिकॉर्ड की थी मरने से पहले, जिसमें मैसेज था नए ओनर के लिए। उसने सपने में भी नहीं सोचा था कि उसकी बेटी ही नई ओनर बन जाएगी और वो इस मैसेज को देखेगी, जो कि केटी ने इसे मना भी किया था कि कुछ मत करना, पर पैसे के आगे इसे कुछ दिखा नहीं। रात तक केटी भी आ गई और आयरिस ने जो किया उससे वो नाराज थी। तब आयरिस ने बताया कि जब पैसे आ रहे हैं तो मैं क्यों ना लूं। ऐसे कुछ देर बाद नील भी आ गया। वो तीनों बेसमेंट में पहुंचे जहां पर दो चेयर्स रखी हुई थी और सामने वाली दीवार में एक बड़ा सा होल था। वो क्रिएचर उसी के अंदर रहती है। नील उसे बुला रहा था, जिस बीच ये दोनों अपने मस्ती मजाक में लगी हुई थी, क्योंकि ये तो कुछ जानती नहीं कि आगे इनके सामने क्या आने वाला है। नील के पसीने छूट रहे थे और ये दोनों हंस रही थी, पर जल्दी ये दोनों भी सुन्न हो गई जब वो क्रिएचर उस होल से बाहर आ गई। उसके फेस पर एक बैग डला हुआ था, तभी इसका नाम पड़ा baghead. उसे पास आता देखकर सबकी सांसें फूल गई। फेस नहीं दिख रहा था, लेकिन हाथ पैर काफी थे किसी के भी अंदर दहशत भरने के लिए। हिम्मत करके नील उसे बोलता है कि मेरी वाइफ से मेरी बात करवाओ, पर नील को पूरी तरह इग्नोर करके वो आगे बढ़ती जा रही थी आयरिस की तरफ, क्योंकि आयरिस ही मालकिन है। वो एकदम आयरिस के पास पहुंच गई और कोई कुछ भी नहीं कर सकता था, उसके पास आने का रिस्क कौन ले। फिर भी हर एक इंसान की तरह आयरिस के मुंह से निकला के रुक जाओ, और तभी वो रुक गई, क्योंकि ये मालकिन है तो इसका हर एक ऑर्डर वो मानेगी। बस ये पता चलते ही प्रोग्राम आगे बढ़ गया और आयरिस ने प्राइस कर दिया डबल। आयरिस ने ऑर्डर देकर उसे चेयर पर बैठाया। फिर नील ने अपनी वाइफ सारा की रिंग उसे दे दी जिसे वो खा गई। एक काम करना नील भूल गया था और वो था उसे चेयर से बांधना, तो जल्दी से ये काम भी उसने पूरा कर दिया। फिर अचानक से कुछ हुआ जिसके बाद baghead के हाथ पैर उनके सामने चेंज हो गए, यानी सैरा आ गई। भावुक होते हुए नील ने उसके सर से बैग हटाया, लेकिन बैग हटाते ही उसकी सारी खुशी गायब हो गई, क्योंकि सैरा के बजाय आ गई थी नील की माँ। असल में सैरा को बुलाने के लिए जो रिंग इसने दी थी वो इसकी माँ की थी। इसकी शादी के टाइम इसकी माँ ने इसे दी थी सैरा को पहनाने के लिए। निशानी वो इसकी माँ की है, ना कि सैरा की। ये बात इसने सोची नहीं थी। सोलह हजार गए इस दुनिया से जो चले गए थे वो इस दुनिया में वापस आने के बाद क्या बोलते हैं वो सुनना बड़ा इंटरेस्टिंग है। नील की माँ ने बीस साल पहले खुद अपनी जान ली थी, पर अब नील उसे कह रहा है कि अब मर गई थी तो वो मान ही नहीं रही। मर गई थी तो फिर यहाँ कैसे बैठी हूँ, उसका ये कहना था। बल्कि उसे तो इस बात पे गुस्सा आ रहा था कि उसे बांधा क्यों है। कितना क्रेजी आइडिया ये। जो सालों पहले मर गया था वो मानने को तैयार ही नहीं कि मैं मर गया था। किसी की बॉडी बेजान हो गई थी ये दूसरों को पता है, जिसकी हुई थी उसे थोड़ी ना पता है। इसे तो यही लग रहा है कि सोकर जागी हूँ, डेली की तरह नॉर्मल। कोई बेहोश हुआ है कभी? बस वैसा ही कुछ इसे लग रहा है। जितना डीप सोचोगे उतना फैसिनेटिंग लगेगा। भले ही इसने खुद अपनी जान ली थी, पर वो मेमोरी इसकी फेड हो चुकी है, बहुत ज्यादा टाइम बीत गया शायद इसलिए। यार पैसे दे रखे हैं तो नील उसी से बात करने लगा कि आपने ऐसा क्यों किया था। सब कहते हैं कि मेरी वजह से किया था। इसी बातचीत में दो मिनट बीत गए और दो मिनट बाद क्या होता है वो मैंने आपको बताया था। मिलने जुलने का टाइम खत्म हो जाता है। वो क्रिएचर हावी हो जाती है। हावी होते ही वो बड़े मीन जवाब देने लगी, जिन्हें सुनकर नील सोच में पड़ गया कि सवाल ना ही पूछता तो अच्छा रहता, लेकिन ये तो बस शुरुआत थी। अब उसे किस भी चाहिए।
जिसके लिए वो गर्दन को एक्सटेंड करके नील के पास आने लगी। डर के मारे वो उठकर पीछे आ गया और इतने में ही वो चेयर से गायब हो गई। यानी दो मिनट के बाद कोई स्ट्रैप उसे बांध कर नहीं रख सकता। असल में इन्होंने एक बहुत बड़ी गलती कर दी। उसके फेस से बैग हटाया तो था, लेकिन दो मिनट बाद वापस भी डालना था, तभी वो शांत रहती और अब वो बेकाबू हो चुकी है। नील के ऊपर झपट कर उसने पूरा इविल डेड वाला सीन बना दिया। तब आयरिस को याद आया कि वो मालकिन है। उसने बोला रुको, तो वो रुक गई। फिर जल्दी से उसने बैग पहनाया तो स्पिरिट चली गई और वो फिर से नॉर्मल हो गई। हालांकि नॉर्मल वो है नहीं। नॉर्मल होते ही रिंग भी उसने उगल दी। इसके बाद आयरिस ने ऑर्डर दिया कि अब वापस अंदर जा, तो वो चुपचाप चली गई। बड़ी मुश्किल से नील की जान बची, पर उसने सीखा कुछ नहीं। वो बोल रहा था कि अगली बार हम सावधानी बरतेंगे। अगली बार इसलिए क्योंकि सैरा से तो बात हुई नहीं, ये उसे गुड बाय बोलना चाहता है, पर आयरिस ने इसे गुड बाय बोल दिया। तो नील ने उसे पैसे दिए और बोला कि अगर मन बदल जाए तो मुझे बता देना, क्योंकि पैसा मैटर नहीं करता, पैसा बहुत है। नील के जाने के बाद उन दोनों ने ओवन वाली टेप को प्ले किया तो सारी बात उन्हें समझ आ गई। मेन पॉइंट ये है कि वो क्रिएचर तुम्हारी बात मानेगी जब तक तुम उस होल से दूर हो। अगर होल को पार किया तो वो तुम्हें नहीं छोड़ेगी, मालिक हो या कुछ भी। और दो मिनट पूरे होने के बाद जितनी देर तुम उससे बात करोगे उतनी ज्यादा वो पावरफुल होती जाएगी। उसका एक ही मोटिव है यहाँ से बाहर निकलना, और वही तुम्हें रोकना है। चाहे कुछ भी हो जाए उसे बाहर मत निकलने देना। बेसिकली उसकी पावर्स का यूज मत करना, वरना आखिर में फंस जाओगे। वो अच्छी तरह जानती है वो क्या कर रही है, और अगर तुमने यहाँ से भागने की कोशिश की तो बीमारी और मौत तुम्हारा पीछा करेगी। कहीं भी चले जाओ तुम्हें वापस आना ही पड़ेगा। इससे हमें समझ आया कि आयरिस की माँ भी इसी वजह से मरी थी, क्योंकि ओवन यहाँ से निकलकर इनके पास आना चाह रहा था, पर उसे फॉलो किया बीमारी और मौत ने, इसलिए मजबूरन उसे वापस आना पड़ा। यानी पहले पहले तो मौज होती है क्योंकि पैसा आता है, लेकिन धीरे धीरे ये गिफ्ट कर्स में बदल जाता है। इसलिए वो साफ साफ बता रहा है कि उसकी पावर्स का यूज मत करना। ये मैसेज देखकर आयरिस भी समझ गई कि इसका डैड कितना मजबूर था, लेकिन इतना पावरफुल क्रिएचर अगर आपके इशारों पर नाचे तो आप खुद को उससे भी ज्यादा पावरफुल समझने लगते हो। फिर घमंड तो आना ही है और लालच भी आएगा कि अपने गुलाम को यूज करूं, ज्यादा से ज्यादा क्या हो जाएगा, मेरे से ऊपर थोड़ी है, बात तो मेरी मानेगी। बस यही कुछ हाल है आयरिस का। डैड की क्लियर चेतावनी के बाद भी पैसे की चमक ज्यादा है। नील बोल कर गया है कि पैसा वो बहाएगा, और अब तो ये रूल्स भी जान गए तो आते हुए पैसे को गवाए क्यों। पैसा सारी कमजोरी दूर कर देता है। एक आखिरी बार पैसा खींचेंगे फिर यहाँ से चले जाएंगे, सिंपल। अब समझदार के मन में यही सवाल आएगा कि जब नील के पास इतना पैसा है तो ये पब उसे बेच क्यों नहीं देती, पैसा ले और बीच में से निकल जा, करने दे उसे बातें। लेकिन नहीं, पावर, नई नई पावर जो आई है वो भी तो जाएगी। पावर ने अच्छे अच्छे मिटा दिए, अब इसकी बारी। जबकि बाप भी इसी चक्कर में मरा और जाते जाते बताकर भी गया है कि इसमें नहीं पड़ना, फिर भी ये हाल है। आयरिस को लगता है कि उससे ज्यादा समझदार कोई है ही नहीं। सबसे पहला काम उसने यही किया कि बेसमेंट की सबसे पहली सीढ़ी पर लिख दिया डू not cross, यानी इसे पार मत करना।
जाहिर सी बात है कि इसका ऑर्डर वो मानेगी और जब सीढ़ी क्रॉस नहीं करेगी तो ऊपर आने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। यानी मेजर कंसर्न इसने दूर कर दिया उसके बाहर निकल जाने का। फिर अगले दिन वो पहुंची नील के घर। उसके पीछे केटी दरवाजे को ब्लॉक कर रही थी, तभी ओनर्स की फोटो में से एक फोटो अपने आप गिर पड़ी। वो फोटो थी ऑटो वॉगलर की और फोटो में उसके साथ वकील भी था। फोटो के पीछे उसका एड्रेस भी लिखा हुआ था। केटी ने डीड पर उसके साइन ढूंढे तो वो भी मिल गए। उसके नीचे आयरिस के डैड के हैं और साथ में आयरिस के, यानी कि ओवन से पहले ओनर वही था। केटी ने उसके बारे में थोड़ी रिसर्च की तो पता चला कि उसने खुद अपनी जान ली थी जैसे ओवन ने ली। फिर जैसे केटी ने लैपटॉप बंद किया वो उसे सामने बैठा हुआ मिला, लेकिन पलक झपकते ही गायब। कुछ देर बाद नील और आयरिस भी आ गए। इस बार नील ने दिया सैरा का लॉकेट, जिसे खाते ही सैरा उसके सामने आ गई। इस बार आयरिस ने दो मिनट का टाइमर भी सेट कर दिया। सैरा के साथ भी सेम केस था। ये मरी थी कार क्रैश में, लेकिन इसे याद ही नहीं। नील ने उसे याद दिलाया, फिर भी उसे यकीन नहीं हुआ। पर ज्यादा टाइम नहीं था, इसलिए नील सीधा मुद्दे पर आ गया। उसने पूछा कि तुम्हारा अफेयर किसके साथ चल रहा था, और ये सुनते ही सैरा दंग रह गई। तो कोई गुड बाय नहीं बोलना था, इसे ये बात चुभ रही थी पूरे एक साल से। पर सैरा ने मुंह नहीं खोला और ऐसे ही दो मिनट पूरे हो गए। आयरिस ने उसके फेस पर बैग डालना चाहा, लेकिन उसने अपना माया जाल बुनना शुरू कर दिया। यहाँ पर उसने भयानक फेस भी दिखाया। इस बार उसने आयरिस के मुंह पर हाथ रख दिया ताकि वो कुछ बोल ना पाए। एक ही बार में सारे ऑर्डर्स खत्म। वो चाहती तो आयरिस को उसी टाइम खत्म कर सकती थी, पर उसने नहीं किया। ये बस जताने के लिए कि तू कुछ भी नहीं है। लेकिन आयरिस समझी नहीं। वो बोल रही थी कि मैं तेरी मालकिन हूँ, तुझे मेरी सुननी पड़ेगी। लेकिन यही तो बात समझनी है, कोई मालकिन कोई गुलाम नहीं है, हम दोनों ही कैदी हैं। ये बात खुद उस क्रिएचर ने बोली। लेकिन अफसोस, इतनी समझदार होने के बाद भी आयरिस अब तक समझ नहीं पाई। पब के अंदर ये दोनों कैद हैं और वीक साइड पे है आयरिस। बैगहेड के पास इतनी पावर्स हैं कि वो बड़े आराम से इसे निपटा सकती है। फिर भी वो अपने आप बैग पहनकर अंदर चली गई। नील अब भी सेटिस्फाई नहीं हुआ था क्योंकि उसे जवाब नहीं मिला, पर केटी ने उसे घर भेज दिया। फिर आयरिस बैठकर ड्रिंक करने लगी तो अपने रिफ्लेक्शन में उसे दिखाई देने लगा उसका डैड। तभी बैगहेड ने उसके कंधे पर हाथ रखा और उसे ले गई पास दिखाने, उसके डैड के मरने से कुछ टाइम पहले। मरने से पहले ओवन ने इसकी माँ को बुलाकर उससे आखिरी बार बात की थी। स्टार्टिंग से प्लॉट का एक बहुत ही मेजर पार्ट हमारे आसपास मंडरा रहा है, लेकिन हमने अभी तक उस पर ध्यान नहीं दिया। आयरिस भी तो अपने डैड को बुलाकर उससे बात कर सकती है और अपनी माँ को भी। नील तो पैसे लुटा के कर रहा है, पर इसका तो कुछ लगेगा भी नहीं। ये ख्याल अब तक आया नहीं क्या? फिर वापस आते हैं। ओवन ने इसकी माँ को बोला था कि अब मैं आयरिस से मिलने जाऊंगा। फिर जब दो मिनट पूरे हुए तो उसने बैगहेड को जला दिया था, लेकिन प्लान उल्टा पड़ गया। वो तो जली नहीं, उल्टा ओवन जलकर मारा गया। अपने डैड की मौत भी आयरिस ने देख ली, पर क्या अब इसे अकल आ जाएगी? लगता तो नहीं। इन्हीं ख्यालों में डूबे हुए उसने एक स्केच बना दिया। फिर रात में जब वो सो रही थी तभी नीचे से किसी की आवाज आने लगी। केटी गायब थी तो वो जल्दी से बेसमेंट में पहुंची और वहां उसे मिला उसका डैड, जो कि हॉल के अंदर जा रहा था। आयरिस ने उसे रोका तो देखा कि उसके फेस की स्किन उतर रही थी। अजीब ना लगे इसलिए उसने खुद ही पूरी स्किन फाड़ कर उखाड़ दी और जैसी उखाड़ी अंदर से निकला बैग, क्योंकि वो थी बैग हेड। आयरिस ने उसका गला पकड़ लिया तो खुद आयरिस का गला घुटने लगा।
बैग हटाया तो वो निकली खुद आयरिस। वो तो सब सपना था, लेकिन आयरिस का गला सच में घुट रहा है, गले में पहनी हुई बेसमेंट की चाबी से। वो कुछ कर भी नहीं पा रही थी, इसलिए मरना तो तय था। पर भला हो केटी का जो बार बार बीच में आकर इसे बचा लेती है। पावर वाली फील अब भारी पड़ रही है। बैगहेड के पास इतने ट्रिक्स हैं कि वो किसी भी तरीके से बड़े आराम से इसे निपटा सकती है। फाइनली इस बात को सीरियस लेते हुए वो पहुंची वकील के ऑफिस में, लेकिन वो तो खाली था। फिर हेराफेरी हो गई। अब केटी उसे समझा रही थी कि हमें यहाँ से निकल जाना चाहिए, लेकिन आयरिस अब भी राजी नहीं थी। उसे यही वहम था कि जो मेरे पास है वो किसी के पास नहीं। शायद baghead इसके दिमाग में बैठ चुकी है। और अब सवाल यह है कि ऑर्डर कौन किसे दे रहा है। वो उल्टा केटी को ही सुनाने लगी तो केटी भी वहां से चल दी, पर फिर भी उसे छोड़कर नहीं गई। वो गई ऑटो वागलर के घर ताकि कुछ पता चल सके, वरना आयरिस तो अपनी मौत का रास्ता तैयार कर रही है। ऑटो का घर एकदम खंडर हो चुका था, फिर भी कई पेपर्स उसे मिल गए जिनसे पता चला कि ऑटो भी इससे निकलने की कोशिश कर रहा था। इसी बीच वो पल आ गया जिसका हमें वेट था। आयरिस ने अपने डैड को बुला लिया और उसे भी नहीं पता कि वो मर गया था। उसे बस इतना याद है कि उसने इस जगह को जला दिया था, पर जगह तो एकदम ठीक है। सच जानकर उसे और सदमा लगा क्योंकि अपने जिस कर्ज से ये अपनी बेटी को बचा रहा था, आज बेटी उसी कर्ज में खुद फंस चुकी है। मजे की बात सुनो, जो काम करके इसने पैसा छापा, आज वही काम करके इसकी बेटी ने इसे बुलाया। आज ये सामने वाली चेयर पर बैठा है। कभी मुर्दों को मिलवाया करता था, आज खुद मिलने आया और ज्यादा टाइम नहीं हुआ इसे मरे हुए। खैर इन्हीं बातों में टाइम पूरा हो गया तो ओवन में आग लग गई। ये सारी माया है। जाते जाते उसने आयरिस को बाय बोला और साथ में ये भी बोला कि मुझे दोबारा मत बुलाना। बेचारा बोलना चाह रहा है कि baghead की पावर का यूज मत करना। उसे क्या पता ये भी डैडी के नक्शे कदम पर चल रही है। आयरिस ने जल्दी से उसे बैग पहना दिया। फिर उसने आग लगाकर डीड को जलाना चाहा, लेकिन वो जली नहीं। इस गम में उसने इतनी पी कि कोने में चित हो गई और फोन था उसका साइलेंट। तो जब केटी वापस लौटी तो आयरिस उसे मिली नहीं। फोन लगाया तो फोन भी नहीं बजा। ऐसे में केटी बेसमेंट में पहुंच गई जहां पर उसका वेट कर रही थी baghead. केटी के पास ऑटो के घर से मिले कागज थे, तो एक कागज फाड़ कर वो खा गई जिससे ऑटो वापस आ गया। फिर वो बताता है पूरी बैक स्टोरी। ये बात है 400 साल पहले की, जब एक रिलीजियस ग्रुप के आदमियों को एक ऐसी लेडी मिली जो मुर्दों को वापस बुलाकर उनसे बात करा सकती थी। उस ग्रुप ने उस लेडी की पावर को अब्यूज करना चाहा, पर जब लेडी उनके काबू में नहीं आई तो उन्होंने उसे विच बताकर सरेआम जलाकर मार डाला। लेकिन मरने के बाद भी उसे रोक नहीं पाए। वो वापस आई, इस बार और ज्यादा पावरफुल। अपने साथ वो लाई थी बीमारी और मौत। गांव के गांव उसने उजाड़ दिए। तब एक रिचुअल करके उसे इस दीवार के पीछे कैद कर दिया गया। धीरे धीरे सब उसे भूल चुके थे, लेकिन सदियों बाद उसी ग्रुप के वंशजों ने इस दीवार में होल करके उसे फिर से बाहर निकाला उसकी पावर्स को अब्यूज करने के लिए। लेकिन जितना ज्यादा उसका यूज करते उतनी ज्यादा वो पावरफुल होती गई। एक एक करके उसने सबको मार डाला। अब हालत ये हो चुकी है कि उसके और बाहरी दुनिया के बीच में सिर्फ एक गार्डियन बचा है जो डीड पे साइन करके उसके कर्ज को अपनाएगा और उसे बदला लेने से रोकेगा। फिलहाल वो है आयरिस।
खैर इन्हीं बातों के बीच टाइम खत्म हो गया तो baghead ने केटी को भी पकड़कर मार डाला। अगली सुबह आयरिस जागी तो उसके पास केटी का फोन आ रहा था। केटी ने उसे बुलाया बेसमेंट में। वो जल्दी से पहुंची तो केटी की आवाज आ रही थी हॉल के अंदर से। बिना ज्यादा सोचे वो अंदर चली गई और अंदर टनल्स का जाल था। उनमें भटकते हुए केटी उसे मिल गई, लेकिन जल्द ही केटी की लाश भी मिल गई। जो इसके साथ है वो है baghead. ये पता चलते ही वो भागी तो baghead ने सीलिंग से चिपक कर उसका पीछा किया। हालांकि वो बचकर बाहर आ गई और फिर उसे उठा कर ले गया नील। केटी इसे बोलती रही कि यहाँ से निकल जाना चाहिए, पर ये मानी नहीं। वो इसी की वजह से मारी गई, इस बात का बोझ हमेशा इसके ऊपर रहेगा। नील ने उसे कुछ गोलियां दी रिलैक्स करने के लिए, जिन्हें खाकर वो आराम से सो गई। सीधा रात में जागी तो देखा कि नील baghead के साथ डील कर रहा था। उसने डीड के ऊपर साइन भी कर दिया, लेकिन वो मिट गया क्योंकि पेन वही चाहिए। इसी बीच baghead ने भी अपनी चाल शुरू कर दी। उसने सारा को बुला लिया और इस बार सारा ने उल्टा नील का ही राज खोल डाला। नील ने इसके ड्रिंक में वही गोली मिलाई थी जो अभी आयरिस को दी थी। उन्हीं गोलियों की वजह से कार चलाते हुए ये बेहोश हो गई और फिर कार क्रैश होने से मारी गई। नील को ये नहीं पता था कि सारा कार लेकर निकल जाएगी। इसने सोचा था कि सो जाएगी, पर एक बात जो ये नहीं जानता वो ये है कि सारा प्रेग्नेंट थी। अब सारा यानी baghead उसे बोल रही थी कि हम अब भी साथ रह सकते हैं, पर तुम्हें आयरिस को मारना होगा। वो भी आयरिस के पीछे लग गया और यहाँ शुरू हुआ मौत का खेल। नील से बचते हुए आयरिस छत पर पहुंच गई, जहां पर उसकी जान नील के हाथों में थी और नील ने हाथ छोड़ दिए तो वो नीचे गिरकर मारी गई। अंत में वही हुआ जो हर एक ओनर का होता है। उसकी बॉडी को लेकर नील बेसमेंट में पहुंचा और उसका फोन baghead को देकर वो बोला कि इसे वापस ला ताकि ये डीड पर मेरा नाम लिख दे। है तो ये भी बेवकूफी। और मजे की बात सुनो, मरने के बाद जितनी जल्दी इसके डैड को बुलाया था उससे भी जल्दी इसे बुला लिया। कुछ ही मिनट पहले मरी और अब फिर से वापस आ गई। इसका भी वही हाल हुआ। कुछ टाइम पहले तक मुर्दों को आता हुआ देख रही थी, अब अचानक खुद आना पड़ा। और इसका केस सबसे स्पेशल भी है क्योंकि इसकी डेड बॉडी इसके सामने पड़ी है, जिसके अंदर कुछ देर पहले तक जान थी और अब वो जान इधर आ गई। ऐसा क्या निकल गया शरीर में से जो अब उसकी कोई वैल्यू नहीं। बात तो है स्टोरी में, और असली बात क्या है वो नील भी नहीं समझ पाया। इसने क्या कर दिया ये खुद नहीं जानता। आप तो जानते हो ना रूल्स। मालकिन थी आयरिस जिसे इसने मार दिया, यानी baghead को ऑर्डर देने वाला अब कोई नहीं। लेकिन इससे बड़ी बेवकूफी इसने ये कर दी कि आयरिस को वापस बुला लिया। डीड पे अब भी उसी के साइन है, यानी मालकिन वही है। इसने मालकिन को गुलाम की बॉडी में बुला लिया, वर्स जो ये कर सकता था। मालकिन और गुलाम अब एक हैं, यानी baghead अब खुद अपनी मालकिन है, अब उसे कोई नहीं रोक सकता। और ये सब उसने खुद ही प्लान किया था। नील का आना, आयरिस का आना, केटी का आना, ऑटो की फोटो गिरना, कागज खाकर उसे वापस बुलाना, ए टू जेड सब कुछ प्लान था। ये बस मोहरे थे। उसने बड़े मजे लेकर आखिरी मोहरे को खत्म किया। माँ बनकर नील के हाथ तोड़े, सरा बनकर सर फोड़ा, फिर आयरिस के रूप में चेयर मारकर उसका फेस क्रश कर दिया। इसके बाद डीड को आग लगाकर वो चलती बनी, बैग भी वहीं फेंक दिया। पूरे पब को जलाकर वो चल दी बदले के रास्ते पर। इसी के साथ ये मूवी खत्म हो गई।
एक सिंपल से आइडिया को आप कितने इफेक्टिव तरीके से दिखा सकते हो वो कोई इस मूवी से सीखे। कॉन्सेप्ट बड़ा ही सीधा था और उसे ही बार बार यूज करना था, लेकिन जिस तरह उसे यूज किया उसी से मूवी में जान आई। कभी गड़बड़ हो गई, सरा की जगह माँ आ गई, ओवन अभी अभी मरा था उसे बुला लिया, ऑटो आ गया अपने आप, किसी ने सोचा भी नहीं था। फिर आखिर में आयरिस मारी गई, उससे उभरे भी नहीं थे कि तभी उसे भी बुला लिया और उसके आने से जो बड़ा रिवील हुआ वो भी अमेजिंग था। मालिक और गुलाम एक हो गए, ऑर्डर सारे नल, डीड खत्म, बैग खत्म। आमतौर पर जिस पेज से मूवी एंड होती है उस पेज से स्टार्ट हुई थी और फिर रुकी नहीं, एक भी मिनट के लिए ध्यान हटने नहीं देती। TALK TO ME जैसी आप इसे कह सकते हो, लेकिन उसकी कॉपी नहीं कह सकते क्योंकि इसकी शॉर्ट फिल्म 2017 में आई थी। TALK TO ME के अंदर भी सिमिलर कॉन्सेप्ट था, पर ये मूवी कॉन्सेप्ट के ऊपर ज्यादा टिकी रही एकदम एंड तक, जो काफी मुश्किल काम है। बाकी आपको ये मूवी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, इंप्रेसिव है या नहीं बस वो बता दो। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना और ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर लो ताकि नोटिफिकेशन आपको बार बार बुलाती रहे दो मिनट से ज्यादा के लिए। और ज्यादा कनेक्टेड रहने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, वहां आपको बहुत कुछ जानने के लिए मिल जाएगा और साथ ही बाकी जगहों पर भी जिनके लिंक्स आपको मिल जाएंगे नीचे। मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए सबको बाय।